दोस्तों, बात करने वाले हैं Bihar Board इंटरमीडिएट स्क्रूटनी का फॉर्म कैसे फिल करेंगे। देखिए, अगर आपके विषय में जो है ना थोड़ा नंबर कम आ चुके हैं और आपको लग रहा है कि मेरा जो है कॉपी गलत तरीके से जांच हुआ है, मेरा इतना नंबर आ सकता था लेकिन उतना आया नहीं है, ठीक है ना, आपके एक्सपेक्टेशन से ज्यादा ही कम आ गया है, तो आप जो है स्क्रूटनी के लिए आवेदन दे सकते हैं। स्क्रूटनी का मतलब होता है कॉपी को रीचेक करना, यानी जब आप आवेदन देंगे ना तो आपको कॉपी को रीचेक किया जाएगा और उसके बाद से आपको जो है ना दोबारा से Result को पब्लिश किया जाएगा। अब इसके लिए आवेदन स्टार्ट हो चुका है, आप जो है 4 अप्रैल तक फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको लग रहा है मैं मेरा पांचों विषय में या छह विषय है, छह का छह विषय में जो है कम नंबर आया, तो आप छह विषय को भी आप टिक करके स्क्रूटनी के लिए आवेदन दे सकते हैं। आपको लग रहा है नहीं मेरा दो ही विषय के लिए है, तो आप दो ही विषय के लिए चूज कर सकते हैं। आप चाह रहे नहीं एक विषय के लिए हम रीचेक करेंगे तो एक विषय के लिए रीचेक कर सकते हैं। आपका नंबर बढ़ सकता है। अगर आपको लग रहा है कि नहीं मेरा इतना नंबर आना चाहिए था लेकिन हमको जो है बहुत ही कम नंबर दे दिया गया है, तो आप कॉपी रीचेक में डाल सकते हैं, जिसको हम लोग स्क्रूटनी बोलते हैं, ठीक है ना। तो चलिए जानते हैं इसके लिए कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। मान लीजिए आपका जो है एक और एग्जांपल से लेते हैं। मान लीजिए आपका जो है दो सौ निन्यानवे नंबर आया हुआ है और एक नंबर आता तो आप फर्स्ट डिवीजन हो जाते हैं, और आपको लग रहा है कि नहीं इस विषय में मेरा जो है नंबर काट लिया गया बहुत ज्यादा, तो आप स्क्रूटनी के लिए आवेदन दीजिए, क्या पता आपका दो तीन नंबर वहां पे बढ़ जाए और आप जो है फर्स्ट डिवीजन हो जाए, ये भी हो सकता है। और भी आपके साथ अलग अलग जो है प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। अब आप एनालाइज करिए कि मेरे साथ जो है किस विषय में नंबर कम आए हुए हैं। एक और एग्जाम्पल लेते हैं। मान लीजिए आपका बहुत अच्छा नंबर है, साठ परसेंट अस्सी परसेंट तक नंबर है, किसी एक विषय में ना एक दो नंबर कम होने की वजह से आप फेल हो चुके हैं, तो भी आप रीचेक में डाल सकते हैं। इससे क्या होगा ना, उस कॉपी को दोबारा चेक किया जाएगा और आपको जो है एक दो नंबर बढ़ा के दिया जाएगा, जो भी आपका मतलब चेक होगा, और आपका जो है आप पास हो सकते हैं, जो आपका परसेंटेज है। तो ये भी हो सकता है। तो आप डिपेंड करता है आपका क्या है, समझ रहे ना। तो चलिए समझते हैं कि कैसे इसके लिए फॉर्म को भरना होता है। हाँ, एक चीज और मैं बताना चाहूंगा, कंपार्टमेंटल एक एग्जाम होता है। कंपार्टमेंटल एग्जाम क्या होता है फ्रेंड्स, समझिए। देखिए, स्क्रूटनी अलग हो गया। स्क्रूटनी का मतलब कॉपी को रीचेक करवाना। कंपार्टमेंटल का मतलब ये होता है फ्रेंड्स कि मान लीजिए आपका जो है बहुत ही कम नंबर आया हुआ है, आपने जो है जो एग्जाम दिया हुआ है उसमें आपको मतलब एक्सपेक्ट ही नहीं था, आपने दो तीन विषय में फेल हो चुके हैं, तो आप कंपार्टमेंटल एग्जाम को मतलब दोबारा परीक्षा दे सकते हैं, ठीक है ना। और आप 2024 में ही पास घोषित हो जाएंगे अगर आप कंपार्टमेंटल का एग्जाम देते हैं तो। मान लीजिए आपका पांच विषय में तीन विषय फेल हो गए आप, या दो विषय में फेल हो गए आप, तो दो विषय का जो है ना दोबारा एग्जाम आप दे सकते हैं। आपको लग रहा है कि नहीं स्क्रूटनी कराने से मेरा नंबर नहीं बढ़ेगा क्योंकि हमने उस विषय के लिए अच्छे से तैयारी नहीं किया था, एग्जाम दे दिया था, तो वो कंपार्टमेंटल के थ्रू ही वो क्लियर हो पाएगा। कंपार्टमेंटल का मतलब क्या होता है, री एग्जाम देना, समझ रहे ना, और फिर आप उसी सेशन में पास हो जाते हैं। और स्क्रूटनी का मतलब क्या हुआ, आप जो है जिस विषय के लिए आपने कॉपी को रीचेक करवाना चाहते हैं उसके लिए आवेदन देना। तो स्क्रूटनी का जो है आपका 28 मार्च से, यहाँ लिखा हुआ है इस वर्ष 2024 के साथ साथ इंटरमीडिएट कंपार्टमेंटल परीक्षा 2024 के लिए ऑनलाइन परीक्षा फॉर्म 28 मार्च से इतना तक भरा जाएगा। और इसका एग्जाम जो है ना फ्रेंड्स इन्होंने इन्होंने बताया हुआ है कि देख रहे हैं ना, परीक्षा दो कंपार्टमेंट परीक्षा दो चौबीस परीक्षा फल इकतीस मई तक जारी करने का लक्ष्य रखा गया है। तो इकतीस मई से पहले ये लोग मई में ही एग्ज़ाम कंडक्ट कर लेंगे कंपार्टमेंटल वाला, और इकतीस मई लास्ट तक जो ये लोग क्या करेंगे, इंटरमीडिएट का जो है कंपार्टमेंटल परीक्षा जो है घोषित कर देंगे। अब इसके लिए आपको जो है ना, ताकि इस परीक्षा में सम्मिलित होने वाले अभ्यर्थियों को एक वर्ष खराब ना हो और वे इसी सत्र में उच्च शिक्षा ग्रहण करने के लिए शिक्षा संस्थानों में नामांकन ले सकते। देख रहे हैं ना, यानी आपका एक साल बर्बाद नहीं होगा। अगर आप मान लीजिए कंपार्टमेंटल नहीं देना चाहते तो फिर आपको जो अगले साल 2025 में एग्ज़ाम देना पड़ेगा, जो बोर्ड वाला एग्ज़ाम होता है। तो अगर आप एक साल खराब नहीं करना चाहते, एक दो विषय में आपका फेल हो गए हैं, तो आप जो है कंपार्टमेंटल री एग्ज़ाम दे सकते। तो चलिए समझते हैं स्क्रूटनी के बारे में। हमने थोड़ा ओवरऑल स्क्रूटनी और कंपार्टमेंटल के बारे में जानकारी दे दिया। बहुत सारे लोग पूछते होंगे, सोच रहे होंगे कंपार्टमेंटल स्क्रूटनी में क्या अंतर है, तो आप समझ गए। अब देखिए स्क्रूटनी का फॉर्म भरने के लिए आपको इस जो है पोर्टल पे आना होगा। इस पोर्टल पे आने के लिए मैंने आपको जो है लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया है, जो कि D S helping forever dot com की वेबसाइट पर भी आपको लिंक उपलब्ध मिलेगा, या डायरेक्ट आप यहाँ पे आ सकते हैं। यहाँ से विज्ञप्ति को डाउनलोड कर सकते हैं, जो कि इस प्रकार से विज्ञप्ति जारी होगा। यहाँ पे सारी जानकारी बताई गई है। हाँ, एक विषय के लिए अगर आप स्क्रूटनी कराएँगे तो एक सौ बीस रुपए देना होगा। पांच विषय के लिए देंगे तो उसके लिए आपका मल्टीप्लाई कर लीजिए एक सौ बीस इंटू फाइव, और अगर आप दो विषय के लिए देना चाहते हैं तो एक सौ बीस इंटू टू यानी दो सौ चालीस रुपया हो जाएगा। तो ऐसे आप क्या करेंगे, आवेदन दे सकते हैं। अब यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा पहले। यहाँ देखिए रोल कोड और रोल नंबर भर के, पासवर्ड भर के लॉगिन करना होता है, लेकिन यहाँ पे आपको पहले रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्टर पे क्लिक करेंगे, यहाँ रोल कोड, रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ और जो भी पासवर्ड बनाना चाहते हैं, जैसा भी पासवर्ड बनाना चाहते हैं वैसा पासवर्ड बनाएंगे। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए आपका नाम जो है ए बी सी डी है, तो A B C D at the rate one two three ऐसे करके आप पासवर्ड को बना लेंगे और उस पासवर्ड को यहाँ दोबारा कंफर्म कर लेंगे। फिर आपको रजिस्टर वाले बटन पे क्लिक करना है। रजिस्ट्रेशन करते ही फ्रेंड्स आपका रजिस्ट्रेशन जो है हो जाता है सक्सेसफुली, और आपको जो है एक यहाँ पे मैसेज जनरेट हो जाता है, आप उसे देख सकते हैं और तुरंत आप लॉगिन पेज पे भी आ जाते हैं। अब आपको क्या करना होता है, यहाँ पे जो रोल कोड है वो लिखना है, रोल नंबर लिखना है, और जो आपने पासवर्ड क्रिएट किया था वो पासवर्ड आपको यहाँ लिखना है और उसके वजह से लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करते ही देखेंगे इस प्रकार से आपका जानकारी शो हो जाता है। आप यहाँ जानकारी को वेरीफाई कर लेते हैं। नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको देखिए इस तरह से आता है कि आप कौन से विषय के लिए जो है स्क्रूटनी के लिए अप्लाई देना चाहते हैं। तो आपका जो भी विषय है वो सारा विषय यहाँ शो होता है, तो आप उसको टिक करेंगे जिस भी विषय के लिए आप यहाँ चाहते हैं स्क्रूटनी करने के लिए। आप चाहते हैं पांचों के लिए अप्लाई करना तो पांचों को टिक कर दीजिएगा। आप चाह रहे हैं नहीं सिर्फ एक किसी विषय के लिए अप्लाई करना तो किसी एक विषय के लिए आप यहाँ टिक कर सकते हैं। अगर आप चाह रहे हैं किसी मतलब पार्टिकुलर विषय को मल्टीपल अप्लाई करना तो मल्टीपल भी आप यहाँ पे टिक कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमने यहाँ पे जो है एक विषय का यहाँ पे जो है चुनाव किया हुआ है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो है सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ये डाटा क्या हो जाएगा, सेव हो जाएगा। तो आप जिस भी विषय के लिए मतलब आ, करना चाहते हैं अप्लाई, उसका आप जो है टिक करेंगे और सेव वाले ऑप्शन पे क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। जैसे हमने यहाँ पे जो है क्या किया, यहाँ पे सेव कर दिया। सेव करते ही फ्रेंड्स देखेंगे इसका जो है इस प्रकार से थोड़ा सा लोडिंग लेगा डाटा और यहाँ पे ये जो डाटा सेव हो रहा है, डाटा सेव होते ही आपको जो है पेमेंट करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो हम यहाँ पे जो है क्या करते हैं, आगे जो है पेमेंट कर लेते हैं।
ये देखिए डाटा सेव हो गया इस प्रकार से। अब यहाँ देखिए पे का बटन इनेबल हो जाएगा। हम क्या करेंगे, पे वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। पे पे क्लिक करते ही यहाँ आएगा पे वाया सब पैसा, आप इस पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ देखेंगे इस प्रकार से आपके पास बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं। कार्ड्स का है, यूपीआई है, क्यूआर कोड है, नेट Banking है। जिस भी माध्यम से पेमेंट जमा करना चाहते हैं उसका आप चुनाव करेंगे। हम क्यूआर कोड भी यहाँ से जनरेट करके कर सकते हैं पेमेंट को, हम चाहे तो यूपीआई के थ्रू भी कर सकते हैं। कार्ड्स का भी ऑप्शन है, हम कार्ड्स के थ्रू भी पेमेंट को जमा कर सकते हैं। नेट Banking का भी ऑप्शन है, कोई भी ऑप्शन को हम चुनाव करके क्या करेंगे, पेमेंट को जमा कर लेंगे। तो फ्रेंड्स हमने यहाँ पे जो है क्यूआर कोड के थ्रू जो है पेमेंट जमा कर दिया है। ये रिडायरेक्ट हो रहा है, ऑटोमेटिक रिडायरेक्ट हो जाएगा और यहाँ पे आपको जो है पेमेंट स्लिप भी आपको मिल जाएगा। आप थोड़ा देर वेट करेंगे तो ये रिडायरेक्ट करेगा। यहाँ पे आपको क्लोज नहीं करना विंडो को, ना ही रिफ्रेश करना है, आपको वेट करना है। और यहाँ पे जैसे सक्सेस हो जाएगा आपको तुरंत जो एक मैसेज यहाँ पे फ्लैश होगा और हम यहाँ पे वेट कर लेते हैं। ये देखिए कुछ इस प्रकार से आपको जो है आएगा पेमेंट सक्सेसफुल का मैसेज। अब यहाँ पे आपको प्रिंट का ऑप्शन मिलेगा, प्रिंट कर लीजिएगा। ट्रांजैक्शन आईडी वगैरह यहाँ देखिए शो हो रहा है। हम यहाँ पे गो टू एप्लीकेशन पे क्लिक करेंगे। अब इसको हम क्या करेंगे, नीचे आएंगे, यहाँ प्रिंट का ऑप्शन मिलेगा और यहाँ पे हम क्या करेंगे, प्रिंट आउट निकाल के इसका जो है यहाँ देखिए पैड भी लिख दिया है, तो इसे आप प्रिंट आउट निकाल लेंगे और अपने पास जो है सुरक्षित हार्ड कॉपी रख लेंगे। अब आपको क्या करना है ना, इसका Result का वेट करना है। जैसे Result आएगा आप जो है आप दोबारा चेक करेंगे तो आपका नंबर जो है बढ़ा हुआ मिलता है मोस्टली केस में। कभी-कभी क्या होता है कि मान लीजिए आपका एक्सपेक्टेशन था कि इतना नंबर आना चाहिए था और उतना नहीं है, तो हो सकता है कि कम भी हो सकता है, समझ रहे ना। तो ऐसी चीजें हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो इस तरह से फ्रेंड्स आपने देखा किस प्रकार से आपको जो स्क्रूटनी के लिए फॉर्म को अप्लाई करना है। आपके मन में कोई भी डाउट्स है, कमेंट है, आप कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स। आपका दिन शुभ हो, जय हिंद।